Hello students, CBSE board, ICSE board, NIOS board, इन सभी बोर्ड के एग्जामिनेशन आपके जुलाई में कंडक्ट कराए जाने हैं, जिसके रिगार्डिंग पेरेंट्स ने सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, इसमें केस कर रखा है। तो exam कैंसिल होंगे या नहीं, इसके रिगार्डिंग एक अपडेट्स आपके साथ शेयर करूंगा। सुप्रीम कोर्ट में सीबीएसई के रिगार्डिंग और Bombay high court में जो है वो आपकी आईसीएसई बोर्ड के अगेंस्ट जो है वो केस चल रहा है और केस में जो है वो सुनवाई हुई थी। तो सुनवाई में NIOS board, sorry ICSE board ने क्या कहा और पेरेंट्स ने वहाँ पे क्या कहा और क्या फैसला जो है वो वहाँ पे कोर्ट ने लिया, तो सारी अपडेट्स मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो एक एक बात को ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहली बात तो जो आर्टिकल है वो आर्टिकल आज तक में 15 जून 2020 को पब्लिश हुआ था और आईसीएसई बोर्ड के जो कहा छात्र चाहें तो छोड़ सकते हैं दसवीं की परीक्षा। महाराष्ट्र में ये Bombay high court में ये केस फाइल किया गया था। महाराष्ट्र में जिस हिसाब से केसेस इंक्रीज़ हो रहे हैं, वन लाख के ऊपर केसेस हैं आज महाराष्ट्र में। तो पेरेंट्स ने केस किया था कि जो वहाँ पे बचे हुए टेंथ के एग्जामिनेशन है उसके अगेंस्ट। तो आईसीएसई बोर्ड का कहना है कि स्टूडेंट चाहें तो वो टेंथ क्लास के एग्जामिनेशन जो है वो अपने छोड़ सकते हैं। सीबीएसई के खिलाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट में केस है, उसके लिए मैंने सुबह वीडियो में कवर किया था। वीडियो आई टैब पे आपको मिल जाएगी, क्लिक करके आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आईसीएसई ने Bombay high court से कहा कि छात्र चाहें तो आईसीएसई बोर्ड की दसवीं की परीक्षा में गैर हाजिर रह सकते हैं। बोर्ड ने कहा कि ऐसे छात्रों का मूल्यांकन प्री बोर्ड और इंटरनल exam के आधार पर किया जाएगा। मीन्स उन्होंने एक ऑप्शन दे दिया कि अगर आप चाहें तो एग्जामिनेशन वहाँ पे दे सकते हैं और एग्जामिनेशन ना चाहें तो ना दें और चाहें तो दे दें। अगर आप exam हॉल में आ चुके हैं और आप पेपर, अगर आपने एक पेपर दिया तो फिर आपको सारे पेपर फिर वहाँ पे देने पड़ेंगे, और अगर आपने एक भी पेपर नहीं दिए तो फिर आपका जो इंटरनल मार्किंग है या फिर जो आपके प्री बोर्ड एग्जामिनेशन है उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे मार्क्स दिए जाएंगे। अभी तक बोर्ड ने वहाँ पे ये भी पूरा क्लियर नहीं किया है कि ये केवल महाराष्ट्र स्टेट के लिए है या फिर ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में हर टेंथ क्लास में जो स्टूडेंट्स हैं आईसीएसई बोर्ड का उनके लिए है। ये परीक्षा जुलाई में होने वाली हैं। टाइम टेबल के अनुसार आईसीएसई बोर्ड की दसवीं की परीक्षा दो जुलाई से बारह जुलाई तक संचालित होंगी। आईसीएसई बोर्ड ने अदालत में यह जवाब में एक याचिका दायर की जहां पे एक अभिभावक ने कहा था याचिका में, तो पेरेंट्स ने केस फाइल किया था जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। ओके, तो परीक्षा को लेकर हाईकोर्ट ने सुनवाई में दो विकल्प प्रस्तावित किए हैं। तो हाई कोर्ट ने आईसीएसई बोर्ड को दो ऑप्शन दिए हैं। पहला, या तो नए शेड्यूल के अनुसार जुलाई में परीक्षा आयोजित करें, तो जो नया शेड्यूल है उसके अनुसार यहाँ पे परीक्षा आयोजित करें। दूसरा, इंटरनल असेसमेंट मूल्यांकन या प्री बोर्ड के प्रदर्शन के आधार पर फाइनल परिणाम घोषित किया जाए।
अभी दोनों विकल्प पे काम किया जाएगा। बता दें कि कोरोना आने से पहले परीक्षाएँ 27 फरवरी से 30 मार्च तक थीं। अब बोर्ड ने तो दो ऑप्शन दे दिए हैं यहाँ पे, हाई कोर्ट ने देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि परीक्षा को लेकर हाई कोर्ट ने सुनवाई में दो विकल्प प्रस्तावित किए हैं। अब यहाँ पे कोविड के केसेस जिस अकॉर्डिंगली बढ़ रहे हैं तो पेरेंट्स तो चिंता में हैं ही, तो सुनवाई अभी और होगी। और ये जो सुनवाई ये नेक्स्ट है, जो अगली हियरिंग है वो यहाँ पे बुधवार को मीन्स वेडनेसडे को मीन्स कल यहाँ पे जो है कोई नई हियरिंग की जाएगी और उस हियरिंग में लग कोई भी डिसीजन यहाँ पे लिया जा सकता है। और मे बी डिसीजन अगर देखा जाए जिस हिसाब से बोर्ड बोर्ड से वहाँ पे हाई कोर्ट ने जवाब मांगा है कि आप बताएँ कि कैसे आप सेफ्टी मेजरमेंट करेंगे। पेरेंट्स का हर बार यही कहना है कि पेरेंट्स का बस एक ही आंसर है कि वहाँ पे उनको सेफ्टी की इंश्योरिटी दे दी जाए, उनको रिटर्न में दिखा जाए, दे दिया जाए कि उनके बेटे की जो सिक्योरिटी रहेगी, सिक्योरिटी रहेगी, उसको कोविड से बचा के पूरी जिम्मेदारी जो होगी वो बोर्ड अगर अपने ऊपर लेता है तो वो अपने बच्चों को पेपर देने के लिए तैयार हैं। अभी तक इसके रिगार्डिंग आईसीएसई बोर्ड ने कोई भी जवाब नहीं दिया है, तो इसके रिगार्डिंग वेडनेसडे को वापस हियरिंग होगी और मे बी इसमें जो है फाइनलाइज हो जाएगा कि आपका बोर्ड के जो एग्जामिनेशन हैं आईसीएसई बोर्ड के वो होने हैं या नहीं होने हैं। और महाराष्ट्र में ही ऐसा होगा कि जहाँ जहाँ कोविड के केसेस ज़्यादा हैं केवल उस एरिया में ऐसा होगा, तो ये सब नेक्स्ट हियरिंग तक क्लियर हो सकता है। तो इसके रिगार्डिंग फर्दर अपडेट्स मैं आपको देता रहूँगा। और सीबीएसई के रिगार्डिंग जो अपडेट्स है सुप्रीम कोर्ट में केस है तो उसकी भी मैंने ऊपर वीडियो बनाई हुई है, आई टैब पे क्लिक कर एक बार आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देख लें।